हेलो दोस्तों, welcome to the channel G P H books. आज हम बात करेंगे B P S C one double three तुलनात्मक शासन और राजनीति के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में। सो मेक श्योर वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। So without any delay let's start the video friends. I hope आप सभी के एग्जामिनेशंस अच्छे जा रहे होंगे। फ्रेंड्स, अगर इस सब्जेक्ट की बात करें तो ये बहुत ही वाइडन सब्जेक्ट है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिनको आपको प्रिपेयर करना है अपने एग्जामिनेशंस के लिए। हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं फ्रेंड्स। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न एक, राजनीति के तुलनात्मक अध्ययन की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि एवं उपयोगिता पर चर्चा कीजिए। प्रश्न दो, सामाजिक वैज्ञानिक अनुसंधान के उद्देश्यों की पूर्ति में तुलनाएं कैसे सहायता करती हैं? Yes friends. Question number three, प्रयोगात्मक पद्धति क्या है? एक तुलनात्मक ढांचे के अंतर्गत राजनीतिक परिघटना के अध्ययन के लिए यह पद्धति कहाँ तक उपयुक्त है? फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं आपको इन क्वेश्चंस के आंसर्स रेफर करने के लिए बुक मिल जाए तो आप Gullybaba की हेल्प ले सकते हैं। Gullybaba की वेबसाइट पर आपको B P S C one three three search करना है और आप वहां से अपनी डिज़ायर्ड बुक ले सकते हैं फ्रेंड्स। ओके, सो आप इन सब क्वेश्चंस को ज़रूर गो थ्रू कर लीजिएगा, इसीलिए हम ये वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, सरकार, राजनीतिक व्यवस्था तथा राजनीतिक पद्धति में भेद स्पष्ट कीजिए। या इस क्वेश्चन को इस तरह भी पूछा जा सकता है, अथवा राजनीतिक पद्धतियों के वर्गीकरण का उद्देश्य बताइए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, विकसित देशों में लोकतांत्रिक शासन की प्रमुख विशेषताओं की पहचान कीजिए और उन्हें स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अधिनायकवादी प्रणालियों की प्रकृति और विशेषताओं की चर्चा कीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, सैनिक शासन से आप क्या समझते हैं या उसका क्या अभिप्राय है? इसकी प्रमुख विशेषताएं भी बताइए। अथवा राजनीति में सेना और इसके परिणामों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर एट, सरकार का संसदीय स्वरूप क्या होता है? इसकी कुछ प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताइए। Let's move on to the next question. Question number nine, संसदीय और राष्ट्रपति प्रणाली के फायदे और नुकसान बताइए। क्वेश्चन नंबर टेंथ, संघात्मक सरकार या व्यवस्था क्या होती है? इसके विकास पर प्रकाश डालिए। या इस तरह भी क्वेश्चन को पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, संघवाद की आवश्यक विशेषताएं बताइए। फ्रेंड्स, अगर आप अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन क्वेश्चन आंसर्स फॉर्म में करेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। Gullybaba की सभी बुक्स में आपको इस तरह के ही कंटेंट्स मिलेंगे जो आपको रेफर करने में आसानी कर देते हैं अपने क्वेश्चंस के आंसर्स को। एकात्मक सरकार या व्यवस्था क्या है, इसकी मूल विशेषताएं बताइए। अथवा संघीय तथा एकात्मक व्यवस्था में अंतर स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, राजनीतिक दल से आप क्या समझते हैं? इसकी प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए।
अथवा राजनीतिक दलों के विभिन्न कार्य बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, दबाव समूहों से आपका क्या अभिप्राय है? इस समूह इस समूह को विभिन्न विद्वानों ने किस प्रकार परिभाषित किया है, बताइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, आलमंड और कॉलमैन द्वारा वर्गीकृत किए गए चार प्रकार के दबाव समूह क्या हैं, समझाइए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ, बहुलवादी, बहुमतीय, आनुपातिक प्रतिनिधित्व और मिश्रित सदस्य व्यवस्थाओं से आप क्या समझते हैं? फ्रेंड्स, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, अपने एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन आप कर रहे हैं, इन क्वेश्चंस को ज़रूर गो थ्रू करके जाइएगा। अपने कंटेंट को क्वेश्चन आंसर्स फॉर्म में पढ़ने से, स्टडी करने से आपको एग्जाम्स में उन्हें लिखने में बहुत मदद मिलती है। सो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, राज्य क्या है, उसकी विभिन्न व्याख्याओं को स्पष्ट कीजिए। राज्य की आधुनिक संकल्पना पर टिप्पणी लिखें। विकसित और विकासशील देश क्या है? विकसित एवं विकासशील देशों में राज्यों की स्थिति पर चर्चा कीजिए। क्वेश्चन नंबर एटीन, वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण से आपका क्या अभिप्राय है, विस्तृत रूप में समझाइए या वैश्वीकरण के प्रमुख दृष्टिकोणों का वर्णन कीजिए।
इस तरह से भी क्वेश्चंस को प्रिपेयर करें कि आप उन पर शॉर्ट नोट्स लिख सकें। फर्स्ट is न्यूनतम राज्य, सेकंड कल्याणकारी राज्य, थर्ड नव उदारवाद, फोर्थ पारंपरिक मार्क्सवाद। Yes friends, all the topics are important. किसी पे आपको ट्वेंटी मार्क का क्वेश्चन आ सकता है, किसी पर आपको शॉर्ट नोट आ सकता है।
सो, आप इन क्वेश्चंस को एक बार ज़रूर ध्यान से देख लीजिए फ्रेंड्स। बुक का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, रेफरेंस बुक आप ले सकते हैं, इन क्वेश्चंस के आंसर रेफर कर सकते हैं आप उस बुक से। लिंक पर क्लिक कीजिए, बुक डायरेक्टली आपके सामने ओपन हो जाएगी। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी और इन्फॉर्मेटिव लगी तो फ्रेंड्स लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि ये मोस्ट ऑफ the students तक पहुंच सके। जितने ज़्यादा आप लाइक्स करेंगे उतने ज़्यादा ये वीडियो स्प्रेड होगी। Thank you for watching. Stay tuned with the channel for more updates and all the best for your examinations.